हेलो बच्चों, आप लोगों को मैं Sainik School की E counselling का पूरा प्रोसेस समझाने जा रहा हूं। आपको अगर मेरा चैनल पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरा नाम है श्रेष्ठ गुप्ता और अगर मेरी बातें आपको थोड़ी धीरे सुना धीरे लग रही हों तो आप 1.25x की स्पीड से देख सकते हैं। मैं फटाफट से आपको बता देता हूं कि आपका रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और रजिस्ट्रेशन से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज है वो है आप लोगों के लिए चॉइस फिलिंग करना सैनिक स्कूल्स का। पूरा प्रोसेस समझाऊंगा मैं लाइन टू लाइन, इसीलिए पूरे वीडियो को एंड तक देखना। थोड़ा थोड़ा बोरिंग लग सकता है स्टार्टिंग में, बट don't worry, आपको जरूरी है इसलिए मैं ये लंबी वीडियो बना रहा हूँ। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको Sainik School, आपको गूगल पे जाना, गूगल पे सर्च करना है आपको सबसे पहले Sainik school e counselling, Sainik school e counselling. यहाँ पर आगे नीचे मैंने क्लिक कर दिया है, आप पूरा टाइप कर लीजिएगा Sainik School E counselling. सबसे पहला जो वेबसाइट है यहाँ पर ये वाला, इस वेबसाइट को आपको क्लिक करना है। ये वेबसाइट ओपन होगा। ये ओपन होते ही आपको दिखेगा यहाँ पर कि ऊपर राइट साइड में यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन करके लिखा हुआ है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है ऑलरेडी तो आपको ये न्यू रजिस्ट्रेशन क्लिक करने की जरूरत नहीं है। आप सिंपली ऊपर जाइए, यहाँ पर साइन इन दिख रहा है, ये साइन इन को क्लिक करिए और साइन इन कर, को क्लिक करने के बाद क्या होगा, ऑटोमेटिकली आपका यूजर नेम और आपका पासवर्ड मांगेगा जो आपने न्यू रजिस्ट्रेशन के टाइम पे बनाया था, उसको फिलअप करके आप एडवांस कर सकते हैं, आप आगे बढ़ सकते हैं। मैं उन बच्चों को बता दूं जिन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, आपको इसी पेज पे रहना है और नीचे देखिए यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन का दिख रहा है लिंक, इसको क्लिक करोगे, इसको क्लिक करते क्या होगा, एक नया पेज खुलेगा जहां पर आपका एप्लीकेशन नंबर मांगेगा। एप्लीकेशन नंबर आपको टाइप करना है, जो भी आपका एप्लीकेशन नंबर है ये टाइप करना और टाइप करने के बाद आपको वेरीफाई में क्लिक करना है। वेरीफाई में क्लिक करने के बाद क्या होगा, ऊपर में यहाँ पर आएगा कि वेरिफिकेशन कंप्लीटेड। यहाँ पर मैंने रैंडमली कोई भी नंबर डाल दिया था इसलिए यहाँ पर बोल रहा है कि this is incorrect application number. ठीक है, यहाँ पर इनकरेक्ट में अजीब बात है कि इन्होंने इनकरेक्ट की स्पेलिंग ही इनकरेक्ट रखी है, मतलब गलत रखी है, तीन आर हो गया जबकि दो आर होना था, है ना, मैंने भी अभी ध्यान दिया। चलिए, तो यहाँ पर क्या होता है, सबसे पहले आपने वेरीफाई पे क्लिक किया, जैसे ही वेरीफाई होगा उसके बाद क्या होगा, आपका नंबर और आपका फोन नंबर आपका ईमेल आईडी दिखाएगा और नीचे लिखाएगा OTP sent to your email ID and phone number. फिर क्या करना है आपको, वहां पर आपको ओटीपी लेना है। देखिए ईमेल आईडी में और आपके नंबर पे सेम ओटीपी जाएगा, तो दोनों जगह चेक करने की जरूरत नहीं है, आपके पास जो अवेलेबल है वो देखिए। आप सब मान लो आपके फोन पे ओटीपी आया, आपने ओटीपी डाला, ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई ओटीपी करिएगा और वेरीफाई करने के बाद क्या होगा, आपको पासवर्ड सेट करने को बोलेगा। तो पासवर्ड को दो बार लिखना है और वो पासवर्ड आप बना लेना अपने हिसाब से। पासवर्ड बनाने के बाद क्या होगा, जैसे ही आप बोलोगे सबमिट, सबमिट करने के बाद ये वाला पेज खुल जाएगा, इस तरीके का दिखाई देगा जहां बैकग्राउंड में आपको दिखाई दे रहा है। इसके आगे हम बढ़ते हैं कि भैया ये जो लिखा हुआ है यूजर नेम, ये यूजर नेम क्या होता है, क्योंकि यूजर नेम तो अभी तक सुना नहीं था हमने। एक्चुअली यूजर नेम का मतलब यहाँ पर है एप्लीकेशन नंबर ही, तो आपको अपना वही एप्लीकेशन नंबर टाइप करना है और पासवर्ड में वो पासवर्ड डालना है जो अभी आपने क्रिएट किया था, यानी कि रजिस्ट्रेशन के टाइम पे न्यू रजिस्ट्रेशन में जब क्लिक किया था तो पासवर्ड क्रिएट किया था। याद रखना अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, रजिस्ट्रेशन इसको एंटर करने के आगे होगा। तो यहाँ पर आ, मेरी एक स्टूडेंट है, उस स्टूडेंट का मैं लॉगिन करता हूँ और मैं वो लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ कि चॉइस फिलिंग हम लोग कैसे करने वाले हैं। तो मैं फटाफट से फोन अपना खोल के अपने स्टूडेंट का एक बार एप्लीकेशन नंबर देख लेता हूँ। वन एट क्या था भैया, खुल जाओ खुल जा सिम सिम, वन नहीं सॉरी ये नहीं था, two three two three one eight one. ये आपको नहीं डालना है, आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है। मैं अपने स्टूडेंट का एप्लीकेशन नंबर डाल रहा हूँ ताकि मैं आपको एक डेमो दिखा सकूँ कि कैसे करना है। यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है अपना, तो आप पासवर्ड डाल दोगे और ये पासवर्ड एंटर करने के बाद यहाँ पर साइन इन पे क्लिक करना है। साइन इन पे क्लिक करोगे तो ये ऑटोमेटिकली आपका पेज खुल जाएगा। ठीक है, जैसे ही पेज खुला यहाँ पर देखो माई प्रोफाइल है। माई प्रोफाइल में आपका थोड़ा डेटा वगैरह दे रखा है कि आपके कितने मार्क्स हैं, क्या रैंकिंग है वगैरह वगैरह। उस पर आपको कुछ नहीं करना है, आपको चॉइस फिलिंग पे आना है। ठीक है, तो चॉइस फिलिंग से पहले क्या होगा कि अगर आपने पहली बार रजिस्ट्रेशन किया था तो अभी जो डेटा मैंने आपको दिखाया माई प्रोफाइल वाला, वो आपका पूछेगा कि सही है कि नहीं, आपको बस ओके ओके करना है। ठीक है, और एक दो जगह पे पूछेगा कि ये रूल्स हैं, ये रूल्स आप सेटिस्फाइड हो कि नहीं, तो आपको वहां पर भी I confirm करना है। अब देखो मेन पॉइंट पे आते हैं। यहाँ पर यहाँ पर ना तीन ऑप्शन वैसे तो आने वाले थे। तीन ऑप्शन कैसे आते हैं, एक सैनिक स्कूल्स का, ये जो 33 सैनिक स्कूल्स हैं जो पहले से चल रहे हैं वो, फिर आते हैं 40% रूट वाले एनएसएस। एनएसएस का मतलब होता है न्यू sainik School, और सिर्फ एसएस बोलता है तो Sainik School. तो पुराने Sainik School कितने हैं टोटल, 33 हैं, और न्यू Sainik School कितने हैं टोटल, 40 हैं। और इसके अलावा एक और आता है, 40 नहीं सॉरी 40%, और इसके अलावा एक और ऑप्शन आता है एनएसएस 60% रूट। इसका मतलब समझा देता हूं फटाफट से मैं। एनएसएस 40% रूट का मतलब यह है कि आप किसी स्कूल में पढ़ते हैं और उस स्कूल से किसी दूसरे स्कूल में जाना चाहते हैं जो Sainik School में कन्वर्ट होने वाला है। तो मान लो एक नया सैनिक, एक नया स्कूल है, श्रीराम पब्लिक स्कूल है मान लो, ये जो श्रीराम स्कूल है मान लो कि इसको Sainik School में कन्वर्ट कर रहे हैं। अब आप चाह रहे हो कि आपको इस श्रीराम श्रीराम स्कूल में आपको क्लास सिक्स में एडमिशन मिल जाए, तो आप क्या करोगे, ये एनएसएस 40% रूट में अप्लाई करोगे। ठीक है, लेकिन मान लो कि आप खुद श्रीराम स्कूल में पढ़ रहे थे, मतलब वहीं पर फिफ्थ क्लास में थे, अब फिफ्थ के बाद सिक्स्थ जो है वो तो Sainik School बन गया श्रीराम में, तो आपको एडमिशन यहां पर मिलना चाहिए ना, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एनएसएस 60% रूट में अप्लाई करना पड़ेगा। यहां पर मेरी स्टूडेंट ने एनएसएस 60% रूट में अप्लाई नहीं किया है क्योंकि वो ऐसे स्कूल में नहीं पढ़ रही जो एनएसएस में कन्वर्ट हुआ है। तो वो केस कब होता है, जब आप उस स्कूल में पढ़ रहे हो जहां पर जो स्कूल Sainik School में कन्वर्ट होने वाला है, तो उसको अभी भूल जाते हैं फिलहाल, ज्यादातर बच्चों का यही ऑप्शन होने वाला है, तो ये ऑप्शन अपन फटाफट से देख लेते हैं। देखिए एक तो आपका सबसे पहला, जैसे यहाँ पर इसका लिखा हुआ है Sainik School अंबिकापुर, ये वो नाम लिखा है सबसे पहला वाला जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में भरा था, चॉइस एप्लीकेशन फॉर्म जब आपने भरा होगा अक्टूबर नवंबर के महीने में, उस टाइम पे चॉइस पूछा था कि कौन से Sainik School में आप चाहते हो, तो वो Sainik School जो लिखा था वो पहले नंबर पे आएगा, उसको आप चेंज नहीं कर सकते।
अब इसके बाद आपको नाइन और सैनिक स्कूल्स सेलेक्ट करने का दिया जा रहा है ऑप्शन। आप चाहो तो कुछ मत सेलेक्ट करो, आप चाहो तो नौ के नौ को सेलेक्ट कर दो, डजेंट मैटर, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, सेलेक्ट कर दो, क्यों ही नहीं सेलेक्ट करना है भाई, सेलेक्ट करना क्या दिक्कत है। अगर मान लो कि जो आपका पहला वाला उसमें नहीं मिला तो हो सकता है नीचे वाले में मिल जाए, तो आप क्या कर सकते हो, फटाफट से यहाँ पर से नए नए Sainik School ऐड कर सकते हो। जैसे यहाँ पर देखो मैंने Sainik School घोड़ाखाल ऐड कर दिया, फिर Sainik School अमेठी ऐड कर दिया। बाकी देखते हैं यहाँ पर और सेलेक्ट करते हैं स्कूल, सेलेक्ट ऑप्शन में जाओगे यहाँ पर तो ये ऑप्शन आगे सैनिक स्कूल्स के। अब मान लो मैं Sainik School इसमें कर देता हूँ, अंबिकापुर ऑलरेडी सेलेक्टेड है, और गुजरात है, बालाचाडी है, रिवारी है। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल मैंने तेलिया कर दिया तो Sainik School तेलिया के लिए सेलेक्ट हुआ और इसको प्लस में करूंगा तो वो ऐड हो जाएगा, ठीक है। चार देखो, चार Sainik School हो गए। अब मेरे को टोटल कितने करने हैं, दस करने का मन है, ताकि मेरे को भैया कहीं पर भी मिल जाए, कोई कहीं ना कहीं तो मिल ही जाए, इस उम्मीद में मैं दसों में भर रहा हूं मैं। पर प्रायोरिटी याद रखना कि भैया प्रायोरिटी में जिसको रखोगे उसी के चांसेस ज्यादा हैं वो मिले, ठीक है। तो नीचे प्रायोरिटी में उनको मत रखना जिसमें आप इजीली जा सकते हो। तो आपको बेस्ट जो Sainik School लग रहा है उसको सबसे पहले लिखना है, ठीक है। तो ये चार लिख लिया मैंने। पांच में मान लो मैंने यहाँ पर गोलपारा असम का कर दिया, इसको ऐड कर दिया, फिर उसके बाद पांच हो गए। फिर मान लो मैंने Sainik School बालाचड्डी गुजरात का कर दिया, यहाँ पर ये ऐड हो गया। फिर मैंने मान लो यूपी का कोई Sainik School अमेठी तो मैं सेलेक्ट कर ही चुका हूँ ऑलरेडी। अमेठी के अलावा एमपी का देख लेते हैं, मध्य प्रदेश का रीवा, Sainik School रीवा मैंने सेलेक्ट कर दिया। अब देखो Sainik School रीवा सेलेक्ट करने के बाद मेरे को अचानक से ध्यान आया कि Sainik School रीवा जो है वो छत्तीसगढ़ के बगल में है। तो मैं चाह रहा हूं कि यार अगर Sainik School अंबिकापुर यानी कि छत्तीसगढ़ में मत हो तो मध्य प्रदेश में मेरा सिलेक्शन हो जाए मेरे स्टूडेंट का, तो मैं क्या करूंगा, मैं इसको अप डाउन कर सकता हूं। तो देखो यहाँ पर सबसे नीचे में था Sainik School रीवा, इसको ये जो एरो दिख रहा है अप एरो, इसको मैंने क्लिक किया तो वो ऊपर चला जाएगा, ठीक है। देखो अब ये सिक्स नंबर पे आ गया रीवा। फिर मैंने और अप क्लिक किया तो ये चला गया फिफ्थ नंबर पे। फिर मैंने इसको और क्लिक किया रीवा को तो ये फोर्थ नंबर पे चला गया। वैसे ही करते करते मैं इसको क्लिक करूंगा तो ये थर्ड नंबर पे चला जाएगा। और देखो रीवा जो कि अभी मैंने सिक्स्थ नंबर पे चूज किया था, अब ये कहां पर पहुंच गया, सेकंड नंबर पे पहुंच गया। तो हम इसका अरेंजमेंट चेंज कर सकते हैं अपने मन मुताबिक। इस तरीके से हमारे पास सात Sainik School हो गए हैं और तीन Sainik School मेरे को चूज करने हैं। मैं यहाँ पर चूज कर लेता हूँ, बगल में मध्य प्रदेश का हो गया, महाराष्ट्र का सतारा कर लेते हैं, महाराष्ट्र हो गया। उसके बाद दो Sainik School और है, कोरुकोंडा मुझे थोड़ा पसंद है पर्सनली क्योंकि मैं जा चुका हूँ Sainik School कोरुकोंडा, तो मैं उसको चूज कर देता हूँ आंध्र प्रदेश में। ये एक सेलेक्ट हो गया। टोटल हमारे पास नौ सेलेक्ट हो चुके हैं, एक और मेरे को Sainik School सेलेक्ट करना है, तो मैंने मान लो ये सेलेक्ट कर दिया उड़ीसा का भुवनेश्वर। तो यहाँ से मेरे पास दस Sainik School जो पुराने वाले थे वो मैंने चूज कर लिए हैं प्रायोरिटी वाइज। तो सबसे पहले अंबिकापुर डाला, फिर रीवा डाला, और उस हिसाब से आप अपनी प्रायोरिटी खुद से डालना, मैंने जो डाला है इसको एग्जैक्टली नहीं डालना है।
अब जो नए Sainik School से 40 परसेंट रूट वाले, इसमें आप पाँच सेलेक्ट कर सकते हो। तो पाँच Sainik School सेलेक्ट करने हैं, फटाफट से न्यू Sainik School करके देख लेते हैं। जैसे यहाँ पर मान लो मेरे को छत्तीसगढ़ में देखना है, तो छत्तीसगढ़ में कोई भी नया Sainik School नहीं है, तो छत्तीसगढ़ वाला मेरे को ऑप्शन खत्म हो गया। तो मैं मध्य प्रदेश का देखता हूँ, तो मध्य प्रदेश में देखा मैंने तो एक स्कूल है, तो वो है Saraswati Vidya Mandir higher secondary school. मैंने क्लिक किया, इसको सेलेक्ट कर दिया। तो जैसे ही सेलेक्ट किया ये यहाँ पर आ गया पहले नंबर पे। अब मैं नेक्स्ट और एक सेलेक्ट कर लेता हूँ। मान लो मैंने मध्य प्रदेश की जगह पे मान लो महाराष्ट्र का किया, एसके इंटरनेशनल, तो ये देखो यहाँ पर मैंने ऐड किया तो ये भी सेलेक्ट हो गया। आराम से देखना पूरे एंड तक कि क्या करना है, ठीक है, पूरा प्रोसेस समझा रहा हूँ, थोड़ा बोरिंग लगे कोई बात नहीं, देखते रहो। उसके बाद सेकंड, उसके बाद आप देखोगे तो फिर मान लो मैंने चूज किया और कोई सा आंध्र प्रदेश का, चलो मैंने अडानी वर्ल्ड कर दिया, ठीक है, अडानी भाई साहब न्यूज में रहते ही हैं तो अडानी वर्ल्ड कर लो, है ना, ये ऐसा कोई लॉजिक नहीं है, मैं बस मजाक कर रहा हूँ। फिर ये उसके बाद आपको और ऑप्शन देखने हैं तो पांच अपने को चूज कर रहे हैं, तीन चूज कर लिया है हमने, तो महाराष्ट्र का एक और चूज कर लेते हैं। महाराष्ट्र में चूज कर रहा हूँ क्योंकि महाराष्ट्र में अच्छे स्कूल्स बहुत सारे हैं, तो मुझे थोड़ा प्रेफरेंस रहता है महाराष्ट्र का। बाकी गुजरात में एक कर देते हैं अपन, ये मोतीबाई वाले में। इस तरीके से हमने पांच सेलेक्ट कर लिए, देख, ठीक है, पांच से ज्यादा तो हम सेलेक्ट कर नहीं सकते। ट्राई करके देखें क्या, ट्राई करके देखते हैं, नहीं पांच से सेलेक्ट ज्यादा नहीं कर सकते हैं। तो न्यू Sainik School में कितने होंगे सिर्फ अवेलेबल, न्यू Sainik School में सिर्फ पांच ही आपको अवेलेबल मिल रहे हैं, जबकि पुराने Sainik School में दस ऑप्शन मिल रहे हैं। अब ये पूरा फिलअप करने के बाद मुझे क्या करना है, नीचे देखो यहाँ पर लिखा हुआ है lock the choices, lock the choices करना है। लॉक द चॉइसेस में क्लिक करूंगा मैं, जैसे ही लॉक द चॉइसेस क्लिक करूंगा ये मेरा हो जाएगा choices are locked successfully. Locked मतलब का क्या कि भाई अब ये मैंने फिक्स कर दिया है। हालांकि इसको आप चेंज कर सकते हो थर्टीन मार्च तक, आपका जब भी मन करे। जैसे अगर मेरे को मान लो चेंज करना होगा तो ये एडिट चॉइस में क्लिक करूंगा मैं, फिर चेंज करके फिर से लॉक कर दूंगा चॉइस। अब क्या करोगे आप, इसी वेबसाइट पे आपको तेरह मार्च के बाद फिर से आना है, साइन इन करना है, यूजर नेम और पासवर्ड डाल के, यूजर नेम मतलब एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड आपने खुद से बनाया है, और फिर इस टाइप का वापस से खुलेगा और यहाँ पर लेफ्ट साइड में इधर देखो कैंडिडेट रिजल्ट, इस पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि राउंड वन में आपको सिलेक्शन मिला है कि नहीं। जैसे यहाँ पर लिखा है seat allocation result for round one not declared, क्योंकि राउंड वन कब खत्म हो रहा है, तेरह मार्च को, थर्टीन मार्च को। तो तब तक क्या है कि राउंड वन कंप्लीट नहीं होगा तो यहाँ पर कुछ नहीं दिखाएगा। जैसे ही कंप्लीट होगा तो ये बता देगा कि क्या आपका सिलेक्शन हुआ किसी Sainik School में या नहीं हुआ है। अगर नहीं हुआ है तो ऑप्शन देगा कि राउंड टू में आप अप्लाई करना चाहते हो कि नहीं, तो आप कर सकते हो। सिलेक्शन हो भी गया है तो भी राउंड टू का ऑप्शन आएगा आपके पास, ठीक है। जैसे मान लो कि मेरे को Sainik School अंबिकापुर चाहिए था पर मेरे को मिला Sainik School रीवा, तो मैं दोबारा से राउंड टू में बैठ सकता हूं कि भाई साहब मेरे को Sainik School अंबिकापुर ही चाहिए। तो वो आपकी चॉइस रहेगी कि राउंड टू में आप अप्लाई करोगे कि नहीं। टोटल चार राउंड होंगे, वन, टू, थ्री और फोर। तो वो डेट्स जो है वो अभी आए नहीं है, वो डेट्स राउंड वन कंप्लीट होने के बाद ऑटोमेटिकली वो लोग वेबसाइट पे बता देंगे। मैं आपको अपडेट कर दूंगा कि भैया राउंड टू का डेट क्या है, राउंड थ्री का डेट क्या है, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और उससे भी ज्यादा बेटर क्या है, हमसे जुड़ने के लिए हमारा WhatsApp और Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। और अगर यहाँ तक आप जुड़े हुए हैं मतलब आपको वीडियो पसंद आ रही है, तो मैं आपको बता दूं Sainik School 2024, Sainik School Navodaya Vidyalaya 2024 और RMS 2024 का बैच लॉन्च हो चुका है। कोर्स बहुत सस्ते हैं, हर एक कोर्स 1500 से कम का है। Sainik School का 1400 का है और Navodaya Vidyalaya का 1000 से भी कम है और RMS का भी अराउंड 1400 ही है। और उसके अलावा जो अभी Navodaya Vidyalaya का एग्जाम है जो कि 30 अप्रैल को होने वाला है, उसका रिवीजन बैच चल रहा है अभी, और वो उसमें फुल कोर्स हमने सिलेबस पूरा का पूरा सिलेबस रिवाइज कराया और पूरा सिलेबस पढ़ाया भी है। पूरे के पूरे वीडियो, क्वेश्चन पेपर सब अवेलेबल है, previous year question paper available है, सब कुछ अवेलेबल है। वहां पर जाइए, वन नाइनटी फाइव रुपीज में आपको वो कोर्स मिलेगा, वो आप परचेज कर सकते हैं। कैसे करना है, आपको हमारा ऐप डाउनलोड करना है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, Edu Mansion नाम का। अगर वो लिंक नहीं ओपन हो रही है तो आप प्ले स्टोर में जाइए और वहां पर सर्च करिए Edu Mansion, और Edu Mansion पे क्लिक करोगे तो वहां पर हमारे ऐप के अंदर में आपको फ्री रजिस्ट्रेशन करना है, अपना मोबाइल नंबर डालो, कोई कॉस्ट नहीं उसका। लेकिन फिर जब आप स्टोर सेक्शन में जाओगे वहां पर आपको चूज करना पड़ेगा। जैसे मान लो आपने Sainik School का चूज किया तो आप वहां पर ओपन करोगे उसको तो बाई now का ऑप्शन आएगा। उसके अलावा आपको अगर कोई भी डाउट होता है तो आप मेरे से पर्सनली बोल सकते हो, पूछ सकते हो। मेरा WhatsApp नंबर आपको WhatsApp ग्रुप में मिल जाएगा और WhatsApp ग्रुप की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, और चैट में आप डाउट पूछ सकते हो, मैं रिप्लाई हर एक कमेंट का करूंगा। हो सकता है एक घंटे दो घंटे के अंदर ना करूं, पर एक दो दिन के अंदर में मैं रिप्लाई जरूर कर देता हूं। चलिए फिर मुझे लगता है आप लोगों को यहां तक सारा कुछ समझ आ गया है। I hope आप लोगों को सारी चीजें डाउट्स क्लियर हो चुकी हैं। तो फिर मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए श्रेष्ठ सर की क्लास। जय हिंद, और चैनल सब्सक्राइब कर लेना। Tata, bye bye.